नमस्कार, स्वागते आपको यूटूब चैनल फेना ओच पे आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Reliance Power Stock को लेके बहुत जुनने हम लोगों को पूछा कि Reliance Power Stock के बारे में क्या करना चाहिए इसके पहले भी हम लोगों कुछ वीडियो बना के आपको Reliance Power के बारे में जो भी अपडेट्स आया थे वो हम लोगों ने शेयर किया था आपके सब अभी फिलाल इस वीडियो में ऐसा कुछ अपडेट नहीं है कि नया कुछ अपडेट आया पावर को लेके आपके Reliance Power स्टॉक के बारे में हम लोगों ने सुचा यह वीडियो मना के जिन लोगों ने पूछा उन लोगों को एक अपडेट दे यह थे क्योंकि अभी अगर स्टॉक देखते हैं हम लोग यहाँ पे तो स्टॉक में जो थोड़ा बहुत एक जो देखने को मिला है हम लोगों को अगर कुछ दिन के अंदर का हम लोग स्टॉक देखते हैं इसलिए हम लोगों ने स्टॉक का जो 10 साल का थोड़ा इंफिर में और देखते है रलाइंस पावर का 97.90 परसन का लॉस दिया है दस साल में यह स्टॉक ने अपने इंवस्टर्स को उसके बाद यहाँ पर अगे का information निकालते हैं एक महिने का अंदर देखते हैं तो 1.20% का loss दिया है यह जरूर है कि एक महिने का अंदर stock में तेजी भी देखने को मिला है और stock में जो है एक गिराबड भी देखने को मिला है मतलब अगर आपने stock लिया है और जाधा price में बेचे तो आपको हो सकते हैं मुनाफ़ा में मिला रहेगा लेकिन एक मेने का अंदर अगर हम लोग total stock का total information निकालते हैं तो एक मेने में जो करिबन 1.20% का loss दिया है Reliance Power के बारे में इसके पहले जो भी information आया था जैसे कि Reliance Power जो है बंगलादर जठाका में जापन के साथ मिलके एक project पे उपर ये लोग काम शुरू कर रहे हैं जो बहुत बड़ा एक project है वो सब हम लोगों ने information दिया था यहाँ पर एक हफते का बात करते हैं एक हफते में 10.11% का यहाँ पर जो है मुनाफ़ा हम लोग को देखने को मिला है 10.11% का तो यहाँ पर अगर stock के basis में आप देखते हैं या फिर relance power का जो company basis में आप देखते हैं फिराल हम लोग को यह लग रहा है कि company यह stock का जो price थोड़ा और बढ़ सकता है इतना ज़ादा आप नहीं सोच सकते कि यह stock में बहुत ज़ादा आपको मुनाफ़ा मिल जाएगा हाँ यह ज़रूर है stock में थोड़ा बहुत आपको मुनाफ़ा दे सकता है कि यह अगे जाके इसमें और थोड़ा बहुत मुनाफ़ा देखने को मिले अगर आप नया stock खरिदना चाते हैं तो कुछ दिन रुखके देख सकते हैं stock में क्या चल रहा है उसके बाद आप ले सकते हैं अगर आप इसमें लेके रखे हैं और मुनाफ़ा में नहीं है तो कुछ दिन रुखके देख सकते हैं आप हो सकता है कि यह बहुत जल्दी थोड का यह information हम लोगों निकावाई यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते बीट प्राइस को एंडिटी 3.42 का दिखा रहा है यहाँ पर प्रिब्येस को स्टी पॉइंट 32 का दिख रहा है एंड ओपन प्राइस 3.26 रुपीज का दिख रहा है एज यह स्टॉक छोटा स्टॉक है पेन प्रिब्येस को 3.30 ओपन प्राइस 3.30 तो हम लोगों ने सोचा कि बीच में रलाइंस इंफा के वादे में आपडेट पर आथा कि प्रोमोटर जो अपना स्टेक बढ़ाएगा तो इसके लिए हम लोगों प्रोमोटर का शेयर ओल्डिंग देखा यहाँ पर नॉन यह 3.83% का स्टेक है जैसा कि कुछ में इना पहले अपडेट आया था कि रलाइंस पावर जो है अपना स्टेक बढ़ाएगा प्रोमोटर जो अपना स्टेक बढ़ाएगा रलाइंस पावर के स्टॉक में बट ऐसा कुछ हुआ नहीं है और यहाँ पर हम लोगों इसका स्कीन स्कीन शॉट में आपके साथ शेयर करने के कोशिश कर रहे हैं स्कीन शॉट में यहाँ पर आम लोग देख रहे हैं कि प्रोमोटर का जो स्टेक है वो कुछ भी चेंजस नहीं हुआ है यह जुन कौर्टर में भी तो अभी तेक ऐसा कुछ भी अपडेट नहीं है यह जरूर ह कि कमपानी का जो भी प्रोजेक्ट से उसमें यह लोग लगे है और यह लोग अच्छे का से काम कर रहा है यहाँ पर शेयर होल्डिंग में इन लोगों ने कुछ भी श्टेक बढ़ा है नहीं तो ऐसा कुछ नहीं कि स्टॉक में जो बहुत जल्दी अपने को मुनाफा मिल सक किजिए अगर आप हमारे यूटोब चैनल फिन ओच पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना